आसा मीकरम आज हम नाएंगे चिकन क्राई उसके लिए आप इंग्रीरिंस नोट करें साथ है हमारी चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और मैल आइकन पे क्लिक करें ताकि हमारी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें चलने शुरू करते हैं सबसे पहले हमने एक पैन में हाफ कॉप आइल ले लिए इसमें बटर एट करेंगी 4-5 तेविल स्पून बटर को मिल्ट कर लेते हैं बटर यह पर हमारा मेल्ट हो रहे हैं अब इसमें डालेंगे अद्रिक लेसन का पेस्ट बन टेबल स्पून इसको भूनेंगे अच्छी तरह तक इसका कच्छा बन खतम हो जाएं अब इसमें जिगन एट करेंगे एक किलो चिकन ले लिए मैंने चिकन को मैं फ्राइ करूँगी जब तक इसका कलर चाहिए जब तक इसका कलर चाहिए चिकन यहाँ पर फ्राइ हो रहा है अब हम इसमें एक कप देई एट करेंगे चिकन को मैं अब देई के साल भून रही हूँ इसको कवर कर देंगे पाच मिनिट के लिए अब इसका घी उपर आना शुरू हो गया इसमें टमाटर एट करूँगी दो से तीन इसमें मैंने प्यास एट नहीं किये इसमें सिर्फ टमाटे डाले मैंने नमक 1 तीश्पून सुका धनिया पौष आफ टीशपून हल्दी आफ टीश्पून सुर्ख मिर्च का पौष पौष वन तीश्पून काली मिर्च वन टी स्पून क्रेश रेड चीली जाफ टी स्पून इसको मैं भोनूंगी इन मिसालों के साथ अच्छी तरह इसमें पानी एड नहीं करूंगी यह इस टमाटर के पानी से और दी के पानी से चिकन गल जाएगा 5-7 मिनिट के लिए मैंने गवर कर दिया है टमाटर हमारे गल जाएगे अब में गुर्श को मूनूंगी अची तरह चिकन यह पे अमारे डेडी हो रहा है इसमें मैं डालूंगी जीरा पॉर्टर हाफ टी स्पून गरमे सला हाफ टी स्पून मैंने इसमें अड़ी है तो इसको मैं भूल लोगी अब देखने हैं इसका की उपराना शुरू होगे अची तरह से इसको भूनेंगे बहुत मैजे का चिकन बनते हैं जैसे आप रिस्टरेंट में खाते है बिल्कुल वही टेस्ट होगा जरूर ट्राइ करें इंशाला आपको अच्छा लगीगा चिकन हमारा फूल डन हो चुके आप चाहिए देशको नाल श्रीक के पैर में वे बनते हैं आपको नाल जरूर श्रीक थाइए मैंने इसको लोही क्टढ़ाई में बनाए ज्यस्टेरेंट में बनता है लेमन का जूस है मेरे पास काफ टीज स्पूम चंद कत्रे लिए मैंने इस से इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा चिकन कटीव हमारी त्यार है मैंने इसको गणिश के लिए अद्रक काट लिया था मैंने जूलियन और सबस मेरेच जूलियन काट के मैंने इस को गार्णिश कर लिया मज़े ताय चिकन कराई हमारी त्यार होगी है उमीद है आपको अच्छी लगीगी माई चैनल को प्लीज लाइक करें सबस्क्राइब करें अपने फ्रिंद और फैमिली में शेयर करते रहे मिलते हैं अपनी नई रेस्पी के साथ तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखें दौब में याद रखें अलाहाफिज अपना बहुत सारा ख्याल रखें झाल झाल